दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel R S notes पर। और दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं नया टॉपिक जो होगा muhavré evam lokoktiyan। क्या होगा दोस्तों आज का टॉपिक? muhavré evam lokoktiyan। दोस्तों, हर एग्जाम में जो है, चाहे वो एसएससी का हो, एचएसएससी का हो, muhavré evam lokoktiyan जो है हिन्दी व्याकरण में पूछी ही पूछी जाती हैं। तो एक भी क्वेश्चन आप, आप ना छोड़ें, तो वीडियो अंत तक देखिएगा ताकि आपके एग्जाम में एक भी प्रश्न जो है हिन्दी व्याकरण में से ना कटे। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों शुरू करें। तो पहला देखिए, अंगारे उगलना। अंगारे उगलना का क्या अर्थ है देख लीजिए। अंगारे उगलना, इसका क्या अर्थ होता है दोस्तों? तो ये होता है, आप सबको पता है, क्रोध में कठोर वचन बोलना। क्रोध में जो है कठोर वचन बोल दे जाते हैं तो उसे कहते हैं अंगारे उगलना। ठीक है, अगला है इधर की दुनिया उधर करना। क्या है? इधर की दुनिया जो है उधर करना को क्या कहते हैं दोस्तों हम? तो उसे कहते हैं दोस्तों हम असंभव को संभव करना। क्या होता है? असंभव को संभव करना जो है इधर की दुनिया उधर करना होता है। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए तीसरा क्वेश्चन, ऊंचा नीचा सुनाना। क्या है? ऊंचा नीचा सुनाना। क्या अर्थ, क्या अर्थ होता है दोस्तों इसका? तो ये होता है भला बुरा कहना, ऊंचा नीचा सुनाना इसका अर्थ होता है। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए काला नाग। काला नाग किसे कहेंगे दोस्तों? इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है खोटा या घातक व्यक्ति। क्या होता है? खोटा या घातक व्यक्ति जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? काला नाग। ठीक है, अगला ठनठन गोपाल। ठनठन गोपाल किसे कहते हैं दोस्तों? ठनठन गोपाल कहते हैं दोस्तों खोखला। क्या कहते हैं? खोखला जो होता है उसे हम कहते हैं ठनठन गोपाल। ठीक है, अगला देखिए अंग अंग ढीला होना। अंग अंग ढीला होने का अर्थ क्या होता है दोस्तों? अंग अंग ढीला होने का अर्थ होता है दोस्तों स्थिलघात होना। जो जिसका स्थिलघात होता है उसे कहते हैं हम अंग ढीला होना। ठीक है, अगला है अंधे के हाथ बटेर लगना। अंधे के हाथ जो है बटेर लगना, हम उसे क्या कहेंगे दोस्तों? तो उसे कहेंगे किसी वस्तु का अनायास मिलना, जो वैसे ही या उसके हाथ में आ गई हो तो उसे हम कहेंगे अंधे के हाथ बटेर लगना। ठीक है, अगला घी का लड्डू टेढ़ा भी भला। घी का जो लड्डू होता है वो टेढ़ा भी भला, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपयोगी वस्तु का रूप रंग नहीं देखा जाता। क्या होता है? उपयोगी जो वस्तु होती है उसका रूप रंग नहीं देखा जाता। ठीक है, अगला है कोड में खाज। कोड में खाज का अर्थ क्या होता है दोस्तों? कोड में खाज का अर्थ होता है दोस्तों एक दुख पर दूसरा दुख होना। क्या होता है? एक दुख पर दूसरा दुख होना होता है कोड में खाज, ठीक है। अगला गुल खिलाना। गुल खिलाना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? तो गुल खिलाना मुहावरे का अर्थ है दोस्तों कोई बखेड़ा खड़ा करना। क्या होता है? कोई बखेड़ा खड़ा करना होता है गुल खिलाना, ठीक है दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, नाक का बाल होना। नाक का बाल होना का मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? ये होता है किसी का प्रिय व्यक्ति होना, किसी का प्रिय व्यक्ति होना होता है नाक का बाल होना, ठीक है। अगला है सिक्का जमाना। सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ होता है प्रभाव स्थापित करना। क्या होता है? प्रभाव स्थापित करना मुहावरे का अर्थ होता है सिक्का जमाना, ठीक है। अगला है पर निकलना। क्या होता है? पर निकलना। ऐसे कहते हैं लोग कि इसके तो पर निकल गए हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों? तो उसे कहेंगे व्यर्थ इतराना, यानी बेकार में इतराना, ठीक है। अगला है दूध का दूल्हा होना। दूध का दूल्हा होने का मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? तो ये है निर्दोष होना। क्या हुआ है? निर्दोष होना होता है दूध का दूल्हा होना, ठीक है। अगला दांत खट्टे करना। दांत खट्टा करना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? तो इसका अर्थ होता है हराना। किसी को हरा देते हैं तो हम कहते हैं कि दांत खट्टे कर दिए, ठीक है। अगला है ओखली में सिर देना। ओखली में सिर देना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? तो इसका अर्थ है जानबूझकर मुसीबत मोल लेना। जानबूझकर मुसीबत ले मोल लेना ओखली में सिर देने के बराबर है, ठीक है। अगला घोड़े बेचकर सोना। घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? तो यह निश्चिंत होकर सोना। क्या होता है? निश्चिंत होकर सोना होता है घोड़े बेचकर सोना, ठीक है। अगला मुंह धो रखना। क्या होता है? मुंह धो रखना, यानी मुंह धोकर रख लिया है किसके लिए? तो इसमें क्या अर्थ निकल रहा है दोस्तों? तो ये अर्थ निकल रहा है आशा न रखना। क्या होता है? आशा न रखना, मुंह धोकर रखना के बराबर होता है, ठीक है। अगला है हाथों हाथ। हाथों हाथ का मतलब क्या होता है दोस्तों? ये होता है किसी काम को शीघ्र कर देना। किसी काम को शीघ्र कर देना होता है हाथों हाथ का मतलब, ठीक है। बीसवां है दोस्तों सिर आंखों पर होना। क्या होता है? सिर आंखों पर होना का मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? ये होता है सहर्ष स्वीकार करना होता है सिर आंखों पर होना, ठीक है दोस्तों। आगे देखिए, प्रत्येक पंक्ति में एक लोकोक्ति दी गई है, उसके अर्थ स्वरूप चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक विकल्प सही है, उस आपको उसी का चयन करना है। तो हमें चारों में से देखना कि कौन सा ठीक है इस लोकोक्ति का अर्थ, ठीक है। तो पहली देखिए, अंधा बांटे रेवड़ी फिर फिर अपनों को दे।
तो इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? ये होता है स्वार्थी व्यक्ति पास पक्षपात करता है। स्वार्थी जो व्यक्ति होता है हमेशा पक्षपात करता है, इसलिए लोकोक्ति का अर्थ हो जाएगा अंधा बाटे रेवड़ी फिर फिर अपनों को दे। ठीक है, अगला है अकल बड़ी की भैंस। अकल बड़ी की भैंस बहुत ही प्रसिद्ध जो है लोकोक्ति है दोस्तों। तो ये हो जाएगा शारीरिक बल की अपेक्षा बौद्धिक बल श्रेष्ठ होता है। क्या होता है? शारीरिक बल की अपेक्षा बौद्धिक बल श्रेष्ठ होता है। ठीक है दोस्तों, अगला है होनहार वीरवान के होत चिकने पात। होनहार वीरवान के होत चिकने पात, तो इसका अर्थ क्या होगा? होनहार बालक के लक्षण बचपन में ही प्रकट होने लगते हैं। क्या होता है? होनहार जो बालक होता है उसके लक्षण बचपन में ही प्रकट होने लगते हैं। ठीक है, अगला है सच्चे का बोलबाला झूठे का मुंह काला। क्या होता है? सच्चे का बोलबाला और झूठे का मुंह काला। तो हम उसके क्या कहेंगे दोस्तों? ये कहेंगे सत्य ही सर्वत्र विजय होती है। सत्य की जो सर्वत्र विजय होती है, इसका मतलब होता है सच्चे का बोलबाला झूठे का मुंह काला। ठीक है, अगला शेर भूखा रह जाए पर घास नहीं खाता। इसका अर्थ क्या होगा दोस्तों? ये होगा श्रेष्ठ व्यक्ति संकट में भी मर्यादा नहीं तोड़ता है। क्या होगा? श्रेष्ठ जो व्यक्ति होता है संकट में भी अपनी मर्यादा बनाए रखता है, तोड़ता नहीं है। ठीक है, अगला है हथेली पर सरसों नहीं जमती। हथेली जो होती है हमारी उस पर सरसों नहीं जमती। इसका अर्थ क्या होगा दोस्तों? तो ये होगा काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तभी काम नहीं हो सकता। ठीक है, यानी कि सब्र चाहिए काम करने के लिए, कोई भी काम इतने जल्दी नहीं हो सकता कोई भी। ठीक है, यानी कि हथेली पर सरसों नहीं जमती। ठीक है, अगला है दोस्तों आग लगे पर पानी कहाँ। आग लगे पर पानी कहाँ, तो इसका लोकोक्ति का अर्थ हो जाएगा वक्त पर अभीष्ट वस्तु नहीं मिलती। यानी कि जब हम कोई चीज़ ढूंढने लगते हैं तो वो नहीं मिलती, उसे कहते हैं आग लगे पर पानी कहाँ। ठीक है, घर में नहीं दाने अम्मा चली बुनाने। क्या कहेंगे? घर में नहीं दाने अम्मा चली बुनाने। तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? झूठा आडंबर। झूठे जो आडंबर होते हैं उसका अर्थ है घर में नहीं दाने अम्मा ने चली बुनाने। ठीक है, अगला है ऊंची दुकान फीका पकवान का अर्थ क्या होता है दोस्तों? ऊंची दुकान फीका पकवान यानी कि दिखावटी वस्तु में गुणवत्ता का कम होती है। ठीक है, जो दिखावटी वस्तुएं होती उसमें गुणवत्ता भी कम होती है, यानी कि ऊंची दुकान और फीका पकवान। ठीक है, ना उदो का लेन न मादो का देन। ना उदो का लेन ना मादो का देन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा इसका उत्तर किसी झंझट में न पड़ना। किसी झंझट में न पड़ना, तो इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला है तीन लोक से मथुरा न्यारी। तीन लोक से मथुरा न्यारी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा सबसे निराला। क्या हो जाएगा? सबसे निराला। ठीक है, अगला अधजल गगरी छलकत जाए, अधजल गगरी छलकत जाए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा अल्पज्ञानी द्वारा अधिक प्रदर्शन करना। ठीक है। अगला है अपनी करनी पार उतरनी। अपनी करनी पार उतरने का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो ये होता है स्वयं के प्रयास से सफलता मिलती है, यानी जो जब कोई स्वयं प्रयास करता है तो उसी से सफलता मिलती है, यानी कि अपनी करनी पार उतरनी। ठीक है। अगला है आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, तो ये हो जाएगा उच्च लक्ष्य छोड़कर साधारण कार्य में शक्ति लगाना। उच्च जो लक्ष्य होते हैं उनको छोड़कर साधारण कार्य में शक्ति लगाना ही होता है। आए थे हरि भजन को ओटन, ओटन लगे कपास। ठीक है दोस्तों। अगला देखिए, आगे नाथ ने पीछे पगहा। आगे नाथ ने पीछे पगहा, तो इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो ये होता है बंधन रहित होना। बंधन रहित होना होता है आगे नाथ ने पीछे पगहा। ठीक है। जस दुल्हा तसी बनी बराता, इसका क्या अर्थ होगा? जस दुल्हा तसी बनी बराता, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जैसे व्यक्ति वैसे साथी, जैसे व्यक्ति होते हैं वैसे उसके साथी होते हैं। ठीक है, जस दुल्हा तसी बनी बराता। अगला, कहे से कुमार गधे पर नहीं चढ़ता। कहे से कुमार गधे पर नहीं चढ़ता, इसका होता है हठी व्यक्ति जो होता है समझ आने से नहीं मानता। ठीक है। अगला देखिए, अधजल गगरी छलकत जाए। प्रसिद्ध लोकोक्ति है दोस्तों, अधजल गगरी छलकत जाए, बार बार पूछी गई है ये। सीमित ज्ञान पर घमंड करना, यानी कि जिसका सीमित ज्ञान होता है, थोड़ा ज्ञान होता है लेकिन फिर भी वो घमंड करता है, इसलिए अधजल गगरी छलकत जाए उसे कहा जाता है। ठीक है। अगला है ऊंट चढ़े पर कुत्ता काटे। ऊंट चढ़े पर कुत्ता काटे, तो इसका आंसर हो जाएगा विपत्ति सब जगह पीछा करती है। क्या होगा? विपत्ति सब जगह पीछा करती है, ऑप्शन डी। अगला है तन पर नहीं लता पान खाए अलबत्ता का अर्थ क्या है? तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, झूठा दिखावा करना, ऑप्शन बी। ठीक है। अगला है आंख के अंधे गांठ के पूरे। आंख के अंधे और गांठ के पूरे। इस मुहावरे का अर्थ है दोस्तों धनी परंतु मूर्ख। क्या होगा? धनी परंतु मूर्ख होता है, आंख के अंधे गांठ के पूरे। अगला देखिए, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए उपयुक्त लोकोक्तियां बताइए। ठीक है, आपको ये एग्जाम्पल दे रखे हैं तो इसमें बतानी है कि इसमें कौन सी लोकोक्ति सही बैठेगी। ठीक है, ऐसे ही पूछा जा सकता है एग्जाम में क्वेश्चन जो है। अल्प समय के लिए अधिकार हाथ में आने पर मनमानी करना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी अल्प समय के लिए अधिकार होता है और उसमें भी मनमानी करते हैं, तो उसमें क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, एक दिन का बादशाह बनना और चमड़े का सिक्का चलाना। क्या होगा? एक दिन का बादशाह बनना और चमड़े का सिक्का चलाना होगा अल्प समय के लिए अधिकार हाथ में आने पर मनमानी करना। ठीक है दोस्तों, अगला है सत्ता संपन्न व्यक्ति मंदांग हो ही जाते हैं। जो सत्ता संपन्न व्यक्ति होते हैं मंदांध हो ही जाते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रभुता पाए काहे मादनाही। क्या होगा? प्रभुता पाए काहे मदनाही होगा। सत्ता संपन्न व्यक्ति मंदांध हो ही जाते हैं। ठीक है, अगला है हराम की कमाई व्यर्थ हो जाती है। जो हराम की कमाई होती है वो हमेशा व्यर्थ हो जाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा चोरी का माल मोरी में। चोरी का माल जो होता है हमेशा मोरी में जाता है। ठीक है, अगला है विपदा सब पर आती है। जो विपदा होती है वो सब पर आती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ये हो जाएगा चांद को भी ग्रहण लगता है। चांद को भी ग्रहण लगता है, विपदा सब पर आती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला, केवल दिखावे से नाम नहीं मिलता। केवल दिखाव दिखावे से जो नाम नहीं मिलता, तो ये हो जाएगा जोग जुगत व जानी कपड़े रंग बाए बिरागी। ठीक है, ऑप्शन ए, जोग जुगत व जानी कपड़े रंग बाए बिरागी। केवल दिखाने से नाम नहीं मिलता। ठीक है, मेहनत करनी पड़ती है। अगला है विनाश करने वाले का विनाश निश्चित है। जो विनाश करता है उसका विनाश निश्चित है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। बकरे की माँ जो है कब तक खैर मनाएगी। अगला है जरा सी बात पर खुश, जरा सी बात पर नाराज, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं दोस्तों गड़ी में तोला गड़ी में मासा। क्या कहेंगे? गड़ी में तोला गड़ी में मासा कहते हैं, जो बार बार बात बात पर खुश हो जाता है और जरा सी बात पर नाराज हो जाता है। ठीक है, अगला है अपनी हानि करके दूसरे की हानि करना। अपनी भी हानि कर ली और दूसरे की भी हानि कर दी, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? अपनी नाक काट कर दूसरे का अपशकुन करना। अपनी नाक कटाकर दूसरे का अपशकुन करना क्या होता है? अपनी हानि करके दूसरे की हानि भी करना। ठीक है, अंतिम है किसी अच्छे काम को करते हुए विपत्ति आ जाना। जब कोई हम अच्छा काम करते हैं और उसमें विपत्ति आ जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं? ये कहते हैं होम करते हाथ जलना। यानी कि होम जब करते हैं तो उसमें हाथ जल गए, यानी कोई अच्छा काम कर लिया और उसमें विपत्ति आ गई। तो ठीक है दोस्तों, आपकी वीडियो होती है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइएगा और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए और रोचक प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।